सभी को नमस्कार। आज हिंदी दिवस है। सबसे पहले तो आपको हिंदी दिवस की ढेरों शुभकामनाएँ। और ये सौभाग्य की बात है या दुर्भाग्य की मुझे नहीं पता कि हमें हिंदुस्तान में रह के इंग्लिश को अपनाना पड़ता है, क्योंकि रोज़गार चाहिए, आजीविका चलानी है तो इंग्लिश का सहारा लेना पड़ता है। लेकिन जहाँ इंग्लिश की ज़रूरत हो वहीं इंग्लिश का इस्तेमाल करिए, नहीं तो हम अपनी मातृभाषा में भी बात कर सकते हैं। तो सभी को बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज हम बात करेंगे Rajasthan High Court का जो एग्ज़ाम है, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की वैकेंसी है, वो एग्ज़ाम है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें समझना है कि उसमें तीन फेज़ हैं। सबसे पहला तो आपकी डिक्टेशन और प्लस ट्रांसक्रिप्शन, वो दोनों एक ही पार्ट है। दूसरा टाइपिंग और तीसरा जो आपका बेसिक कंप्यूटर कह सकते हैं, जिसको बेसिक कंप्यूटर में सिर्फ ये मान ले कि हम जो ऑफिस में काम करने के लिए एम एस ऑफिस वर्ड है वही काम में आता है। और जैसा मुझे लगता है कि कोई भी shorthand का स्टूडेंट हो या किसी भी फील्ड का स्टूडेंट हो या कोई भी व्यक्ति हो, उसको बेसिक कंप्यूटर ज़रूर आना चाहिए। मान लीजिए आपका अभी तो ये एग्ज़ाम है बेसिक का, अगर ना भी हो तब भी आपको आना चाहिए, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है एग्ज़ाम में हमारे से कोई गलत की प्रेस हो जाती है या फिर हमारे से कोई ऐसा बटन दब जाता है जिससे हमें असुविधा हो जाती है, फिर हम उसको ठीक नहीं कर पाते। अगर हमें बेसिक बेसिक सी नॉलेज, एक तो कीबोर्ड की पूरी बेसिक नॉलेज और जो ये वर्ड है उसकी बेसिक नॉलेज हमें होनी चाहिए। तो तीन जो सेगमेंट्स है उस पर बात करते हैं। सबसे पहला है डिक्टेशन। देखिए डिक्टेशन जो है वो आठ, सॉरी छः मिनट की है, 80 वर्ड्स पर मिनट, और 80 वर्ड्स पर मिनट में फ्लक्चुएशन भी होता है, जैसे कि लास्ट एग्जाम में हुआ था, सेम फ्लक्चुएशन दोबारा भी हो सकता है। हो सकता है क्या होगा ही, क्योंकि फ्लक्चुएशन के बिना Rajasthan High Court कोई एग्जाम नहीं लेता है। तो आप ये समझिए कि 480 वर्ड हैं, 80 मल्टीप्लाई बाय 6, 480 वर्ड्स हैं, और इसके लिए जो ट्रांसक्रिप्शन का टाइम है वो 50 मिनट्स आपको मिलने वाले हैं। तो आपको ये समझना है कि सबसे पहले तो उसमें आप उसकी करेक्शन बाद में नहीं कर पाएंगे, तो आप जो उसको ट्रांसक्राइब करेंगे उससे पहले आपको जो 5 मिनट आपको रीडिंग के मिलेंगे, मेरा आपसे यही एडवाइस है कि आप 5 के बदले 10 मिनट लगाएं, चाहे 15 मिनट लगाएं, आप उसको पहले अच्छे से रीड आउट कर लें। तो जब आप उसको टाइप करेंगे तो आपको जो चेक करना पड़ेगा वो बहुत ही कम संभावना रहेगी गलती की। अगर आप उसको पहले रीड नहीं करेंगे, आप सीधा टाइप करना शुरू कर देंगे 5 मिनट के बाद, तो फिर गलतियां होने के चांसेस ज़्यादा हैं, फिर आपको बार-बार उसको चेक करना भी पड़ेगा। और आप बीच-बीच में उसको एक दो लाइन के बाद, आप बीच-बीच में एक दो लाइन क्या, एक एक लाइन के बाद ही चेक करिए, क्योंकि बैक स्पेस से आप वापस आएंगे तो आपको डिलीट करके आना पड़ेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड बहुत कम है, तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है ट्रांसक्रिप्शन करने का, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा।
और जो इंग्लिश की डिक्टेशन है वो 80 वर्ड्स पर मिनट की है और जो हिंदी की है वो 70 डब्ल्यू पी एम की है। और जो ट्रांसक्रिप्शन का टाइम है वो दोनों के लिए 50 मिनट मिलने वाले हैं। और हिंदी वालों को थोड़ा सा टाइपिंग में ज़्यादा समय लगता है, इंग्लिश वालों की टाइपिंग थोड़ा ईजी होती है। तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़ क्या है कि आपका जो Typing Test है, एक Typing Test होगा और Typing Test में आप ये समझिए कि 10 मिनट का टेस्ट होगा और Efficiency Test है वो भी 10 मिनट का होगा। और जिन स्टूडेंट्स की स्पीड आप मान लीजिए 50 टू 60, या जैसा कि अभी आप delhi high court में दे के आए होंगे कि 40 पे बिना गलती के चाहिए, लेकिन उसके लिए आपकी स्पीड कितनी 50, 55, 60 के आसपास होगी, तभी आप 45, 50 के आसपास निकाल पाएंगे, नहीं तो फिर स्पीड बहुत कम रह जाती है। और जो मेरिट बनेगी वो फिर ओवरऑल बनेगी, तो फिर आप उसमें कम्पीट करने में पीछे रह जाएंगे अगर आप किसी भी पार्ट में वीक रहेंगे तो। तो स्पीड आपका टाइपिंग का और Efficiency Test में, जैसा कि मैंने शुरू में बात की कि वर्ड का जो बेसिक सी नॉलेज है, जो भी जैसे हम भी ऑफिस में काम करते हैं तो हमें बेसिक बेसिक सी नॉलेज होती है वर्ड की, क्योंकि हमें उसी में टाइप करना होता है। और जैसे कि हम Punjab and Haryana high court का एग्जाम देते हैं डिस्ट्रिक्ट का, तो वहाँ पे एक्सेल मांगते हैं, क्योंकि वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे जो लोग काम करते हैं उनको एक्सेल में थोड़ा बहुत काम करने को मिलता है, नहीं तो वो भी वर्ड पे ही काम करते हैं। तो वर्ड ऑफिस का एक नेसेस-, नेसेसरी पार्ट है, जो भी ऑफिस, ऑफिस में काम करेगा, जो भी सिलेक्ट हो जाएगा उसको ऑफिस में ही काम करना है, तो वर्ड पे ही काम करना है, तो वर्ड की वो बेसिक सी नॉलेज आपको होनी चाहिए। तो ये तीन चीज़ें हैं इस एग्ज़ाम में, और आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी कि आप जो चेक करें वो साथ-साथ करते रहें, और जो टाइपिंग है उसकी स्पीड अभी से बढ़ा लें अगर आपकी स्पीड कम है। और जो delhi high court का एग्ज़ाम है उसका भी आपका अगर आप टाइपिंग अभी से करने लगेंगे इसमें तो आपका वो भी कवर हो जाएगा जैसे ही वो पीए का आएगा, क्योंकि पहले एसपीए का स्किल होने के चांसेस हैं, उसके बाद पीए का जो Typing Test है वो आ सकता है। तो ये तीन चीज़ें हैं इस एग्ज़ाम की। जो एडवर्टीजमेंट बहुत लंबी चौड़ी है, लेकिन जो इसका पार्ट ये खोला हुआ है सिर्फ scheme and syllabus of exam है, तो आप इसमें ये तीन चीज़ें अच्छे से पढ़ लें, जिनका इंग्लिश का है, जिनका हिंदी का है, और इंटरव्यू बाद में होगा। जो ये तीन चीज़ें हैं इंटरव्यू में आप देखेंगे कि जो मार्क्स के हिसाब से बुलाया जाएगा रेशो में, वो बाद की बात है, लेकिन ये जो एग्ज़ाम है तीनों के तीनों एक दिन में हो जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है Rajasthan High Court के लिए। और गलतियों का जो चेकिंग का है वो पहले जैसा ही है, जैसा पीए के एग्ज़ाम में था Rajasthan High Court का, वैसा ही है। तो आप I hope कि आप इस एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। और स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं। और जैसा पहले पैसेज आया था, लीगल पैसेज आया था अभी जो पिछला एग्ज़ाम हुआ है पीए का, तो इसमें भी एग्ज़ाम में लीगल मैटर आने के चांसेस ज़्यादा हैं।
और जनरल को हमेशा इंक्लूड करके रखना पड़ता है, क्योंकि जो हम लीगल डिक्टेशन भी लिखते हैं उसमें भी जनरल वर्ड बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे ग्रामर होते हैं और बहुत सारे जनरल वर्ड्स होते हैं। और लीगल जो वर्ड्स हैं, लीगल वर्ड्स हर पैसेज में थोड़े ही होते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी हमें फेमिलियर होना है। और लीगल वर्ड्स की आपको तैयारी अगर आपकी अच्छी नहीं है कोर्ट की डिक्टेशन तो उस पर ज़्यादा समय लगाइए, और बाकी जनरल तो आप करते रहिए और आप कर भी रहे होंगे, तो दोनों को इंक्लूड करके आपको चलना पड़ेगा। So wish you all the best. आप अच्छे से तैयारी करें और अच्छे से एग्जाम दे के आएँ। May God bless you.